Good morning, Fever 104FM के भारत Positive Show से मैं शारत बात कर रहा हूँ आज भारत Positive Show में, I am in conversation with Shri Anish Actually, conversation कुछ रोज पहले हुई थी, उसका टुकड़े आज मैं आपको सुना रहा हूँ Shri Anish is a spiritual master, teacher, visionary, humanitarian, mentor, everything rolled into one बहुत feel है उनमें और उनसे कुछ रोज पहले बात हुई अच्छा, Shri Anish ने एक web series launch की है, उसका नाम है सोने की चड़िया आप YouTube पर जाके लिखे, Shri Anish सोने की चड़िया and you'll see this web series बड़ी कमाल की है, मुझे बड़ी अच्छी लगी, तो मैंने उनसे पूछा कि इसके फीशे का thought क्या था और किस तरीके से इसे उन्होंने कंसीव किया, तो वो बोले तो thought आया शरत इस realization से, कि कोई भी व्यक्ति जिसको अपना great past नहीं पता, वो अपना sunhrim भविश्य नहीं बना सकता So the past, present and the future are all linked together This philosophy, this realization यहां से ही शुरुबात हुई और हिंदुस्तान की क्या गरिमा रही हजारों वर्शों से और क्यों आज हम में वो sense of pride नहीं है अपने देश के प्रती We were the pioneers शरत in almost every walk of life, in everything जब यॉरप को पता भी नहीं था कि पेट का दर्थ कैसे ठीक करना है हम यहां plastic surgery करते थे So this web series is a culmination or germination from that philosophy, that thought तो हिंदुस्तान के कुछ चीज़ों को हम निकाल के हर episode में प्रस्तूत कर रहे हैं पहला episode हमने बनाया, 26 January को हमने भारत को वो अरपित किया पहला episode जिसका नाम रखा बुनी हवा बुनी हवा, okay Very interesting title क्योंकि 300 साल पहले हमारे यहां का जो कपड़ा बनता था शरत, that was the highest quality cloth in the entire world और लोग ऐसा मानते थे कि यह हवा से बुना जाता है, इतना हलका कपड़ा वहां से इस एपिसोड का नाम आया, बुनी हवा इस से जादा रिवील करना मुझे लगता है उचित नहीं होगा बट एक fact बता देता हूँ एक fact बता देता हूँ शरत, Britishers के आने से पहले Hindustan का share in the world economy was 27% और जब Britishers 1947 में यहां से गए, हमें लूट के गए वो share मात्र 2% रह गया था वाइट हैपन और ऐसा क्या था जिस से इस देश को सोने की चिडिया कहा गया और किस चीज ने इसको सोने की चिडिया बनाया और क्या हम वो फिर से recreate कर सकते हैं This web series about that